नमस्कार दोस्तों, मैं रितेश आज की इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ how to make attendance sheet in Excel in Android phone. तो आइए जानते हैं एक छोटे से डाटा में और आपको पूरी नॉलेज दूंगा आज की इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए मैंने एक डाटा बना रखा है, Attendance Sheet नॉर्मली रेडी कर रखा है। इसमें formula यूज़ करना है और किस तरीके से Attendance Sheet रेडी करना है। देखो नॉर्मल डाटा ले, ले, ले रखा हूँ, आप इसे बड़ा डाटा में बना सकते हैं। कैसे, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे लिखा है सीरियल नंबर, तो हम सीरियल नंबर लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक दो। अब देखिए जाहिर सी बात है, या कंपनी में या स्कूल में बहुत सारे बच्चे होंगे, तो हमें टाइप करने में काफ़ी टाइम लगेगा। तो हम क्या करेंगे, दो तक लिख के उसके बाद हम क्या करेंगे, इन दोनों को कर लेंगे सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद ये ऑप्शन आएगा, इसको क्या करना है, फिल। फिल पे जाएंगे, डाउन करते हुए नीचे आपको आना है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका सीरियल नंबर आ जाएगा। उसके बाद आपको मैनुअल आपको नाम लिखना होगा, जैसे मैंने लिख रखा है यहाँ पर राम, चंदन, प्रतीक और महिमा। आपके स्टूडेंट काफ़ी सारे होंगे या लेबर काफ़ी सारे होंगे, आपको नाम लिखना पड़ेगा मैनुअल। उसके बाद आना है डेट पे, ठीक है। अगर आप फ़ोन के अंदर कर रहे हैं तो मैनुअल आपको डेट लिखना पड़ेगा। अगर आप कंप्यूटर के अंदर कर रहे हैं तो ऑटो फिल भी कर सकते हैं टुडे formula लगा के। आप मेरे आइकन में देख सकते हैं टुडे formula कैसे यूज हुआ होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले हम लगाएंगे formula. formula लगाने से पहले हम यहाँ पर वो लिख देंगे कितने लोग एब्सेंट है, कितने लोग प्रेजेंट है, कितने लोग लीव है। तो यहाँ पर मान लीजिए लिखते हैं जैसे प्रेजेंट, ये प्रेजेंट है, ये भी प्रेजेंट है, उसके बाद एल, ये एब्सेंट, ज़्यादा मैंने नहीं बनाया है। यहाँ पर भी सेम पी, पी और एल, सॉरी ए डाल देता हूँ, यहाँ भी एल ए और यहाँ पर एक ही पी रखते हैं, पी सेम यहाँ पर A L P and P, P मतलब प्रेजेंट, एल मतलब लीव, ए मतलब एब्सेंट। अब हम यहाँ पर लगाएंगे formula. formula ये लगाएंगे कि ऑटोमेटिक कैसे काउंट कर ले कि कितने एब्सेंट है, कितने प्रेजेंट है, कितने लीव है। सबसे पहले हमें ये जानना है कि टोटल है कितने, या टोटल स्टूडेंट कितने हैं, या टोटल लेबर कितने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको लगाना होगा formula कौन सा, काउंट का। तो इक्वल और यहाँ पर लिखना है C O U N T count. उसके बाद आपको क्या करना है, ये ऑप्शन आ रहा है सबसे नीचे काउंट का, इस पर कर देना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आपको नंबर पे जाना है, सीरियल नंबर को इसको करना है सिलेक्ट नीचे तक, और आपको कर देना है इंटर, इंटर मीन्स ओके। तो देखिए कितने टोटल चार लोग हैं। इसमें भी सेम वैसे formula लगाना है, कैसे देखिए इक्वल और यहाँ पर लिखना है काउंट। उसके बाद सेम नीचे ऑप्शन आ रहा है, फिर सीरियल नंबर पे जाना है और इसको करना है सिलेक्ट और फिर करना है ओके।
ये आ चुका है। इसमें कई सारे आप formula के बारे में भी जानेंगे। सेम इक्वल काउंट, उसके बाद इस पर क्लिक करना है, सेम सीरियल नंबर पे जाना है और करना है सिलेक्ट, उसके बाद कर देना एंटर। तो देखिए टोटल आप स्टूडेंट काउंट कर लीजिएगा, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर ये पता करना है कि टोटल प्रेजेंट कितने हैं, टोटल एब्सेंट कितने हैं और टोटल लीव कितने हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पे जाएंगे और यहाँ पर formula लगाएंगे काउंट if का। किसका? काउंट if. तो क्या करना है, देखिए हम यहाँ पर लगाएंगे इक्वल और यहाँ पर लिखेंगे C O U N T I F, count if. उसके बाद नीचे ऑप्शन है, इस पर करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा मैं जूम कर लेता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, डेट के व्याप पे होता है एब्सेंट प्रेजेंट लीव, तो हमें इस पर जाना है और इसको नीचे तक करना है सिलेक्ट। उसके बाद यहाँ पर लगाना है आपको कोमा। क्या लगाना है? कोमा। फिर आपको इन्वर्टेड कोमा और आपको क्या चाहिए, प्रेजेंट चाहिए, कितने प्रेजेंट है, यहाँ पर डालना है पी। उसके बाद इन्वर्टेड कोमा फिर से, फिर आपको कर देना है एंटर, एंटर मीन्स ओके। तो देखिए कितने प्रेजेंट है, पाँच तारीख के डेट में दो प्रेजेंट है चार में से, ठीक है। सेम इसके अंदर निकालते हैं कि टोटल एब्सेंट कितने हैं, तो क्या करना है, same equal count if, okay, count if लगाने के बाद इस पर क्लिक करना है। सेम हमें इसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद फिर comma, sorry comma inverted comma, फिर हमें क्या डालना है, एब्सेंट चाहिए तो ए डालना है, फिर इन्वर्टेड कोमा, फिर उसके बाद कर देना आपको एंटर, एंटर मीन्स ओके। तो कितने हैं, एक एब्सेंट है। लीव, लीव के लिए क्या करना है, सेम इक्वल लगाना है और यहाँ पर लिखना है C O U N T I F. उसके बाद नीचे ऑप्शन आ रहा है, उसको करना है सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, लगाना है कोमा और इन्वर्टेड कोमा, फिर उसके बाद क्या करना है, डालना है यहाँ पर एल, फिर इन्वर्टेड कोमा, फिर उसके बाद कर देना है आपको एंटर। तो एंटर करके देखते हैं, चार स्टूडेंट में से दो प्रेजेंट है, एक एब्सेंट है, एक लीव है। तो दोस्तों इस तरीके से आप काउंट करता क्या है, काउंट कर देगा कितने स्टूडेंट है, और काउंट क्या करेगा, ये काउंट करेगा कितने प्रेजेंट है, कितने एब्सेंट है, कितने लीव है। तो दोस्तों इस खाने में, इस खाने में भी, इस बॉक्स में भी इस तरीके से आप आंसर ला सकते हैं, total absent, total present, total leave कितने हैं। देखिए हम एक बार ऑटो फिल सम करके देखते हैं, शायद हो जाए ये formula. तो क्या करना है, इस पे जाना है और सेम इस डॉट पे क्लिक करना है और फिल के ऑप्शन पे फिर यहाँ तक आना है। देखते हैं अगर आंसर आ जाता है तो, शायद मेरे ख्याल से आ गया। देखिए इसमें कितने हैं, प्रेजेंट एक है तो इसलिए एक आया। इसमें कितने हैं, एक, तो इसलिए दो आया। देखिए किस तरीके से, देखिए सेम formula लग चुका है ऑटोमेटिक। तो सेम इसको भी आप वैसे ही कर सकते हैं, यहाँ पर फिल करना है, फिल पे जाना है और यहाँ तक इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो देख सकते हैं कितने हैं, यहाँ पर प्रेजेंट कितने हैं, सॉरी एब्सेंट दो, एक और दो, इसलिए आया आपका दो। अब इसमें भी सेम क्या करना है, इस पर आना है, डॉट पे क्लिक करना है, फिल पे जाना है, फिर इसको आपको यहाँ तक कर देना है। तो इस तरीके से आप दोस्तों Attendance Sheet बना सकते हैं और बनाकर रेडी कर सकते हैं। मैं सिर्फ एक छोटा सा डाटा बनाया हूँ, बाकी आपको जितनी जरूरत है उतना आप इसे बना सकते हैं और डिज़ाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करूँगा कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई है। अगर पसंद है प्लीज़ चैनल को LIKE And SUBSCRIBE और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और इस तरह के वीडियो मैं फ़ोन के अंदर ही सिखाता हूँ, चाहे excel हो, चाहे एम एस ऑफिस हो, चाहे गूगल शीट हो, आप हर तरीके से आप मेरे चैनल के ऊपर सीख सकते हैं। अगर आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है तो, अगर आपके पास फ़ोन है और सीखना चाहते हैं तो, और करना चाहते तो, और आपका हमेशा ये काम आएगा Attendance Sheet. जहाँ भी आप जाएंगे, किसी ऑफिस में, किसी स्कूल में, हर जगह आपका ये काम आने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिए और LIKE And SUBSCRIBE करना ना भूलें। Thank you.